हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। तो Toyota Innova Hycross Indian market में लॉन्च हो चुकी है, लेकिन इस गाड़ी के ज़्यादातर वीडियोस आपने देखे होंगे हाइब्रिड वर्जन के, लेकिन आज मेरे साथ है इस गाड़ी का गैसोलीन पेट्रोल वर्जन। आप फ्रेम में देख रहे हैं गैसोलीन पेट्रोल इंजन आज मेरे साथ है। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। अपने इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि Innova hycross की इस वाले वेरिएंट में आपको कौन कौन से फीचर्स दिए गए हैं और क्या वाकई में ये वाला जो वेरिएंट है अगर आप परचेज करते हैं तो वैल्यू फॉर मनी रहेगा या नहीं। तो सबसे पहले आप इस गाड़ी का फ्रंट प्रोफाइल देखिए। फ्रंट प्रोफाइल में आपको बहुत ज़्यादा चेंजेस दिखाई नहीं देते हैं। ग्रिल ऑलमोस्ट आपकी सेम है जो आपको टॉप एंड वेरिएंट में, माइल्ड हाइब्रिड वेरिएंट में मिलती है। इसके साथ ही लेकिन यहाँ पर ये जो आप हेडलाइट सेटअप देख रहे हैं ये आपका आता है हेलोजन बल्ब के साथ, इसमें आपको एल ई डी नहीं मिलता है। इसके साथ ही यहाँ से आपके फॉग लैंप्स गायब है। बाकी नीचे की साइड जो आपकी स्प्लिट प्लेट है, जो आपकी ग्रिल है, टोयोटा की बैजिंग है, ऑलमोस्ट सभी चीज़ें आपको सेम लगती हैं इसके टॉप एंड वेरिएंट वाली। अब जो ज़्यादा चेंजेस दिखाई देंगे वो आपको देंगे साइड प्रोफाइल में। साइड प्रोफाइल में यहाँ आप देखेंगे आपको अपोलो के आर सिक्सटीन टायर मिलते हैं। इसके साथ ही यहाँ पर कुछ ये जो मिनिमल एसेसरीज आप देख रहे हैं ये भी आपको इसमें मिल जाती है। ओ आर वी एम पर आप देखेंगे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं। नीचे की तरफ आपको क्रोम की फिनिशिंग दी गई है और यहाँ पर ये आपको मिल जाती है साइड क्लैडिंग। इस साइड भी आप देखेंगे रियर व्हील के जस्ट ऊपर आपको क्रोम की फिनिशिंग दी गई है, फ्रंट पे भी आपको क्रोम की फिनिशिंग मिल जाती है। जो आपके डोर हैंडल्स हैं उन पे भी क्रोम का अच्छे से यूज किया गया है और ऑल ओवर ये आता है आपका लुक इस गाड़ी के साइड प्रोफाइल। रियर प्रोफाइल आप यहाँ देखेंगे, रियर प्रोफाइल में आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, रूफ रेल्स भी आपको इस गाड़ी में दिए गए हैं। हालांकि यहाँ पर डिफॉगर नहीं मिलता है, रियर वाइपर भी दिया गया है, टोयोटा की बैजिंग है। और ये जो आप टेल लाइट सेटअप देख रहे हैं ये आपका आता है हेलोजन बल्ब के साथ। यहाँ पर आपको Innova hycross की बैजिंग मिलती है और नीचे की साइड आपको सिल्वर और ब्लैक स्किड प्लेट मिल जाती है। और इसके साथ ही यहाँ पर आप ये जो रिफ्लेक्टर के नीचे एलिमेंट्स देख रहे हैं ये फ्रंट ग्रिल वाले एलिमेंट्स आपको रियर में यहाँ दिए गए हैं और इन्हें आपका रैप किया गया है क्रोम के साथ। एक क्रोम की स्ट्रिप आपको यहाँ भी मिल जाती है। तो कुछ ऐसा दिया गया है आपको Toyota Innova Hycross के जी एक्स वेरिएंट का रियर प्रोफाइल। अब आपको मैं दिखाती हूँ इस गाड़ी का इंटीरियर।
तो इंटीरियर की अगर बात करें तो इंटीरियर में जो मेन हाईलाइट है वो है आपकी टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम। आपको इसके बेस वेरिएंट में भी इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिल जाती है और ये ऑलमोस्ट एट इंच के आसपास है। हालांकि इसमें वायरलेस चार्जिंग वगैरह का ऑप्शन आपको नहीं मिलता है। Innova hycross आपको मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ नहीं आती है, तो इसका जो ऑटोमेटिक गियर लीवर है वो कुछ यहाँ पर प्लेस किया गया है। और जो इसके स्विचेस हैं, ए सी वगैरह के जो स्विचेस हैं वो काफ़ी नॉर्मल लगते हैं। आपको इसमें कलर टी एफ टी मिल जाती है और इसके साथ ही टॉप वेरिएंट से थोड़ा सा डिफरेंट आपको टेकोमीटर और स्पीडोमीटर मिल जाता है, स्टीयरिंग व्हील आपको नॉर्मल मिलता है, इसमें आपको ऑडियो कंट्रोल्स वगैरह सभी मिलते हैं, लेकिन क्रूज कंट्रोल इससे मिसिंग है। तो ऑल ओवर अगर इंटीरियर की बात करें, interior is looking very smart, very amazing, but इसमें जो हार्ड प्लास्टिक है वो कहीं ना कहीं आपको परेशान कर सकती है। इसमें लेदर का यूज़, सॉफ्ट टच लेदर का यूज़ कहीं भी नहीं किया गया है। हालांकि जो ड्राइवर सीट है वो भी आपकी एडजस्टेबल है। तो new generation Innova Hycross जो है बहुत ही अच्छे प्राइस सेगमेंट पे लॉन्च की गई है। इसका माइल्ड हाइब्रिड वर्जन भी आता है जिसमें बहुत सारे आपको एड ऑन फीचर्स किए गए हैं, एडिशनल फीचर्स मिल जाते हैं with all the L E D setup and sunroof वगैरह। इस गाड़ी के प्राइस स्टार्ट होते हैं अठारह लाख तीस हज़ार से और जाते हैं लगभग उनतीस लाख रुपए तक, जो कि है range topping strong hybrid petrol variant के।
ये था Toyota Innova Hycross का जी एक्स वेरिएंट। अब मैंने आपको वीडियो में एक्सटीरियर, इंटीरियर से लेकर फीचर्स तक के बारे में पूरी डिटेल आपको देती है। डिसाइड आपको करना है this variant is value for money और नॉट। तो चलिए इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं, फिर से मिलेंगे आपके साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।